आज हम पढ़ेंगे micro economics का फोर्थ चैप्टर, जिसका नाम है elasticity of demand. सबसे पहले हम देखेंगे elasticity of demand होता क्या है। तो elasticity of demand जो है एक रिलेशनशिप बताता है प्राइस और डिमांड के बीच में। लॉ ऑफ डिमांड में हमने पढ़ा था कि प्राइस और डिमांड जो होता है, क्वांटिटी डिमांडेड जो होता है, नेगेटिवली रिलेटेड होते हैं, इन्वर्सली रिलेटेड होते हैं। इसका मतलब था जब प्राइस इंक्रीज होता था तो डिमांड क्या होता था, कम हो जाता था, और जब प्राइस डिक्रीज होता था तो डिमांड इंक्रीज हो जाता था। बट प्राइस के इंक्रीज होने के कारण कितना डिमांड डिक्रीज हुआ या प्राइस के डिक्रीज होने के कारण कितना परसेंट डिमांड डिक्रीज हुआ, इस चीज़ को जानने के लिए प्राइस elasticity of demand बनाया गया। तो अब एक अच्छा सा रिलेशन डेवलप किया जा सके डिमांड और प्राइस के बीच में, उसी चीज़ को क्या कहा जाता है, price elasticity of demand. Price elasticity of demand measures the responsiveness of demand of a good to a change in its price. Alfred Marshall ने ही इसको बनाया था, फॉर्मुलेट किया था इस थ्योरम को, क्योंकि पहले प्रॉब्लम आती थी कि हम ये तो जान गए थे कि प्राइस के चेंज होने से डिमांड में चेंज आता है, बट कितना चेंज आता है ये चीज़ हम नहीं जान पाए थे, इस चीज़ को मेज़र नहीं कर पाए थे। तो इसको मेज़र करने के लिए अल्फ्रेड मार्शल ने एक न्यूमेरिकल फार्मूला बनाया और उस फार्मूले का नाम रखा प्राइस elasticity of demand. इस कंसेप्ट का भी नाम रखा प्राइस elasticity of demand. अब प्राइस elasticity of demand निकालते कैसे हैं, उसके लिए एक न्यूमेरिकल फार्मूला देखना होगा। तो न्यूमेरिकल फार्मूला में क्या है, सबसे पहले हम लोगों को करना होगा percentage change in quantity demanded by percentage change in price. यहाँ क्या है, percentage change in quantity demanded जो है प्राइस की वजह से, परसेंटेज चेंज इन प्राइस की वजह से क्वांटिटी डिमांडेड में एक चेंज आया है। कितना चेंज आया है इसी चीज़ को ही जानना होगा हम लोगों को। तो percentage change in quantity demanded निकलेगा कैसे, उसको निकालने के लिए हम लोगों को क्या करना होगा, चेंज इन डिमांड पहले पता करना होगा कि डिमांड आखिर चेंज हुआ कितना है, बाई जो ओरिजिनल डिमांड कितना था इंटू हंड्रेड। बचपन में हम लोगों ने पढ़ा था कि परसेंटेज किसी चीज़ का कैसे निकालते हैं, बस वही एक सिंपल सा यहाँ फार्मूला लगाया गया है कि कितना परसेंट चेंज हुआ डिमांड में, तो वो निकालने के लिए क्या करना पड़ा हम लोगों को, change in demand by original demand into hundred. उसी तरह से प्राइस में कितना चेंज हुआ इस चीज़ को जानने के लिए हम लोगों को क्या करना पड़ेगा, change in price by original price into hundred. इस तरह से क्या होगा, पता चल जाएगा कि elasticity of demand क्या है। लेकिन इसको शॉर्टकट तरीके से भी लिखेंगे हम। चेंज इन डिमांड को कैसे लिख सकते हैं, delta D by original demand को कैसे लिखेंगे, डी। मतलब यहाँ डी का क्या मतलब है, ओरिजिनल डिमांड, और डेल्टा डी का मतलब, इसका मतलब डेल्टा होता है, डेल्टा डी का मतलब क्या होता है, चेंज इन डिमांड। उसी तरह से नीचे जो हम लोगों ने लिखा था change in price delta P by original price P into hundred, तो हंड्रेड हंड्रेड कैंसिल हो गया, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग का elasticity of demand निकल जाएगा। लेकिन इसको प्रेजेंट करने का एक तरीका और हो सकता है, डेल्टा डी बाई डी, और ये बटा के नीचे बटा ऊपर जाके सटा वाला एक कंसेप्ट सबको याद होगा शायद, बचपन सब लोगों ने पढ़ा था। ये जो पी था ये ऊपर चला गया और ये डेल्टा पी नीचे का नीचे ही सटा रह गया।
ठीक है, तो अब कोई पूछेगा कि प्राइस elasticity of demand कैसे निकालें, तो प्राइस elasticity of demand निकालने का मतलब ये सिंपली यही होता है कि डिमांड में कितना चेंज आया है due to change in price. और उस चीज़ को पता करने के लिए क्या करना पड़ेगा, change in demand by original demand into hundred, change in price by original price into hundred. अब बोलोगे कि ये वाला फार्मूला तो बहुत टफ है, तो ये फार्मूला टफ हो सकता है, लेकिन ये फार्मूला टफ नहीं है। ये फार्मूला सिंपल सा यही बोलता है कि प्राइस के चेंज होने की वजह से, परसेंटेज चेंज इन प्राइस होने की वजह से डिमांड में कितना परसेंट आया, तो उस डिमांड को ऊपर रखा गया और नीचे प्राइस को रखा गया। ये सिंपली याद रह सकता है। अब हम लोग वही देख रहे हैं, डी क्यू मतलब डेल्टा क्यू का मतलब क्या था, change in quantity demanded, Q का मतलब क्या था, original quantity demanded, delta P का मतलब क्या होता था, चेंज इन प्राइस, पी का मतलब ओरिजिनल प्राइस, और ई डी जो था वो elasticity of demand दिखा रहा था। तुम लोगों ने ध्यान दिया होगा उस फार्मूला में एक नेगेटिव साइन था, तो यहाँ नेगेटिव साइन पर ध्यान हम लोगों को नहीं देना है। क्यों? क्योंकि जब प्राइस इंक्रीज होता है तो डिमांड डिक्रीज होता है, तो ऑलरेडी ये दोनों नेगेटिव और पॉजिटिव हो जाता है, तो पहले से नेगेटिव दिया इसीलिए गया है ताकि जो नेगेटिव आएगा, नेगेटिव नेगेटिव पॉजिटिव हो जाए। तो हम लोगों को बेसिकली वहाँ नेगेटिव साइन से कुछ लेना देना नहीं है, हम लोगों को बस ये याद रखना है कि elasticity of demand is equals to क्या होता है, percentage change in demand by percentage change in price. इसको एक एग्जांपल से भी हम समझते हैं। एक पेट्रोल पंप का एग्जांपल लेते हैं। यहाँ क्या हुआ, पहले प्राइस एट्टी रुपीज़ था, एट्टी रुपीज़ पर लीटर था, फिर क्या हुआ, वह हंड्रेड लीटर डिमांड किया जाता था। लेकिन जैसे ही प्राइस एट्टी एट रुपये लीटर हो गया, तब क्या होने लगा, अब हंड्रेड एट्टी लीटर ही होता है। मीन्स प्राइस में टेन परसेंट का इंक्रीमेंट आया, दस परसेंट इंक्रीमेंट देखने के लिए मिल रहा है। पहले एट्टी था, अब एट्टी एट हो गया, आठ रुपीज़ का इंक्रीमेंट हुआ, और आठ रुपया क्या है, टेन परसेंट है। उसी तरह से क्वांटिटी हंड्रेड लीटर से एट्टी लीटर आ गया है, मीन्स ट्वेंटी परसेंट का डिक्रीमेंट हो गया है क्वांटिटी में। अब देखते हैं, पहले हम लोगों ने फॉर्मूला क्या पढ़ रहा था, percentage change in quantity demand by percentage change in price. तो percentage change in quantity demand कितना था, ट्वेंटी था, by percentage change in price कितना था, टेन था, इज इक्वल्स टू टू। ये जो टू आया, इससे बता सकते हैं किसी को कि हमारा elasticity of demand कितना है, टू है। मीन्स दो का मतलब क्या है, जो प्राइस से दुगना चेंज कर रहा है डिमांड, प्राइस से दुगना चेंज कर रहा है। टू का मतलब क्या होगा, ट्वाइस चेंज हो रहा है प्राइस के कंपैरिजन में। मीन्स प्राइस जब दस इंक्रीज हो रहा था तो डिमांड क्या हो रहा था, ट्वेंटी इंक्रीज हो रहा था। इसी चीज़ को शो किया जा रहा है, twice increment in the demand in comparison to the price. इसी को क्या कहा गया, elasticity of demand. आज के लिए बस इतना ही। नेक्स्ट वीडियो में हम देखेंगे कितने तरह का elasticity of demand होता है और कौन-कौन सा फैक्टर होता है जो elasticity of demand को कवर करता है। ठीक है, थैंक यू।